तेखें राक नाफ हमारी जो आग थी रात में जलाई थी वो और आग जो एब एकड़म बोझकी है और आप देख़ रहे हैं इसमें कितनी राख है और जो बट्ते के ऊपर है अब यह मटके रखे हुए है देखे पूरे राख से सने और यह मटके गार की पूर कि रखा जाएगा इनको तो देखिए एकदम ताजे मटके हैं इन में कोई भी कलर नहीं किया हुआ है अभी ये एकदम इनका औरिजनल कलर दिख रहा है ये देखिए मुझे तो बहुत अच्छे लग रहे हैं अब जब इनकी राक को साफ किया जाएगा तब पता चलेगा इसम देखिए पूरा पका हुआ मटका है औरिजनल कलर है तो कोई कलर नहीं क्या गया है जहां कम कंपका है वहां कम एहां रेड है पीछे से यह्ा राक हाभी लगी हुई है इसमें इसलिए लग रहा है ब्रेंटे चे वीडियो पसंद आए तो फ्रिज वीडouth को लाइक करदेगा चैनल को सब्सक्राइब करीगा बेल आइकन दबाना नहीं हूलेगा और कमेंट वाक्स में जाके कमेंट भी जरूर करिएगा तो ताजे मटके और भी बहुत सारी चीज़ें इसमें डली होंगी लेकिन इस समय इनों ने सिर्फ दो मटके और कुल्धड ही पकाई हैं मेंली कुल्धड देखिए एक आपको दिख रहा है वो अभी ऐसा लग रहा है कि पका हुआ भी नहीं अच्छे से या उसके उपर राख डली हुई है इसलिए वो कच्चा कच्चा लग रहा है तो इस समय इनोंने कुल्धड परिसौरी मटके और गुल्लक दो चीज़ें पकाई है गुल्लक भी बहुत बड़े बढ़े बनते हैं और यह देखिए अब यह जो मटका साफ करके रखा गया जो मटका भी मैंने आपको दिखाया था वही मटका गुल्धड दिए यह सब इनकी राख को जाड करके और साप करके देखिए दिये भी आपको इसमोकी से दिख रहा ह है तो के बाई फ्रेंड्स मिलते हैं फिर